हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर आप सभी को फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक अनबॉक्सिंग वीडियो। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हो हमारे पास जो है फ्लिपकार्ट की तरफ से बॉक्स आ गया है। वीडियो के टाइटल देख के आप समझ गए होंगे, इसमें जो है Samsung Galaxy Tab A7 है, ट्वेंटी ट्वेंटी का मॉडल है, जिसको मैं अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाने वाला हूं। एंड फ्रेंड्स, इसके कुछ टॉप फीचर्स के बारे में आपके साथ बात करने वाला हूं, तो वीडियो में बने रहिए। इस वीडियो में बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताने वाला हूं, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। वीडियो में बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए। इस अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के बाद जो आपको दूसरा कोई वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फाइनली फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास जो है ये बॉक्स आ गया है। तो अगर बॉक्स की कंडीशन की बात करूं फ्रेंड्स, बहुत ही ख़राब कंडीशन है। आप देख सकते हो साइड से जो है अंदर के प्रोडक्ट दिख रहे हैं, तो अभी पता नहीं अंदर कैसे कंडीशन में है। ये देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये फ्लिपकार्ट की पैकेजिंग है, आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं बिल्कुल फोकस करके आपको दिखा रहा हूँ। देखिए कितना बेकार कंडीशन में भेजा गया है, बॉक्स बिल्कुल डैमेज है। तो देखते हैं, इसे ओपन करते हैं, फिर अंदर की कंडीशन आपको दिखाता हूँ। ये है फ्लिपकार्ट की पैकेजिंग, ये देखिए, इसे साइड कर देता हूँ मैं। देखिए इसके बाद जो है सिंपली इसमें जो है एक रैप करके दे दिया गया है, इसे भी कट कर लेता हूँ। तो अगर पैकेजिंग की बात करूँ फ्रेंड्स, पैकेजिंग उतना अच्छा नहीं है। तो ये है Samsung Galaxy Tab A7, ठीक है। ये इसके बिल्कुल फ्रंट साइड की लुक है, यहाँ से देख सकते हो। बाकी चारों तरफ कुछ नहीं है। पीछे की साइड में जो है इसके पूरे डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। इसके यहाँ पे एमआरपी आप यहाँ पे देख सकते हो टू फाइव ट्रिपल नाइन है, लेकिन ये जो है आपको टू वन डबल नाइन में मिल जाएंगे। ये four G plus WiFi plus four G variant है। आप अगर वाईफाई वेरिएंट लेना चाहेंगे तो वो आपको लगभग लगभग अठारह हज़ार के करीब वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो बाकी इस तरफ जो है कुछ नहीं है। इस तरफ जो है डिवाइस के बारे में थोड़ा सा और जानकारी दिया गया है, कौन सी कलर का है, थर्टी टू जी बी इसका इंटरनल स्टोरेज है and three G B RAM है। बाकी सारे डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। Samsung Galaxy Tab A7 का लोगो है, बाकी इसमें और कुछ नहीं है। तो मैं जो है इसे सील को ब्रेक कर लेता हूँ। आप देख सकते हो बिल्कुल सील पैक है। मैं सील को ब्रेक कर लेता हूँ। काफ़ी बढ़िया Tab है। आप अगर ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज करना चाहते हो या वर्क फ्रॉम होम, या तो जैसे अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रहा है तो इसके लिए भी जो है आप इसे यूज कर सकते हो। तो सिंपली मैं इसे ओपन कर लेता हूँ।
ये हमने ओपन कर लिया है। तो ऊपर ही जो है, सबसे ऊपर ही जो है Tab रखा गया है एंड एक टेक्सचर फैब्रिक में जो है इसे रैप किया गया है। इसे हम साइड में रखते हैं, बाकी देख लेते हैं, इसे भी अनबॉक्स अभी करेंगे। बाकी और क्या यहाँ पे दिया गया है इसे देख लेते हैं। यहाँ पे जो है कुछ वारंटी कार्ड है एंड क्विक स्टार्ट गाइड है, तो आप चाहे तो पढ़ सकते हो, ये सब वैसे कोई पढ़ता नहीं है। एंड यहाँ पे जो है एक सिम इजेक्टर टूल भी दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो एक सिम इजेक्टर टूल भी जो है यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। तो ये जो है फोर जी वेरिएंट है एंड इसमें जो है सॉरी इसमें जो है फोर जी प्लस वाईफाई दोनों आप इसमें यूज कर सकते हो इस टैबलेट पे। एंड इसमें जो है ना फ्रेंड्स, आप इसमें जो इसका जो इंटरनल स्टोरेज है इसे आप एक्सपेंड कर सकते हो वन टी बी तक। यहाँ पे हमें एक चार्जर प्रोवाइड किया है। वैसे ये जो टैबलेट है फ्रेंड्स फिफ्टीन वाट की फास्ट चार्जर को सपोर्ट करते हैं, लेकिन बॉक्स में जो है हमें फिफ्टीन वाट की चार्जर नहीं मिलते हैं। ये जो है एक स्लो चार्जर है, five five volt one point five five ampere का है। आ, तो एक स्लो चार्जर प्रोवाइड किया गया है। तो हम आशा करते थे इसमें जो है एक फास्ट चार्जर बॉक्स में अगर प्रोवाइड किया जाता तो और भी अच्छा होता। एंड एक केबल दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये काफ़ी अच्छी बात है, type A to type C cable है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है, टाइप सी केबल हमें प्रोवाइड किया गया है। बाकी अगर और बॉक्स कंटेंट की बात करें और कुछ भी नहीं है इसमें, तो ये सब हम साइड में रखते हैं और बॉक्स को हम साइड कर देते हैं। अब हम मेन कंटेंट को देख लेते हैं। ये जो हमारा Samsung Galaxy Tab A7 है, जैसे मैंने पहले ही बोला था, टेक्सचर्ड वाली कपड़े में जो है इसे फोल्ड करके रखा गया है, इसे हम हटा लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा फर्स्ट इम्प्रेशन ना, जैसे आप इसे अनबॉक्स करेंगे आपका बहुत ही अच्छा होने वाले हैं। इसलिए अच्छा होने वाला है, बिल्कुल आ, बिल्कुल मेटल बॉडी है ये, बिल्कुल मेटल बॉडी है। बिल्कुल ऊपर जो आपको ये दिख रहा है ना, ये प्लास्टिक है। प्लास्टिक इसलिए दिया गया है वाईफाई के लिए, वाईफाई की जो एंटीना वगैरह है, कनेक्टिविटी है, इसके लिए दिया गया है। बाकी थोड़ा ओवरव्यू के आपके बारे में बता देता हूँ। सबसे पीछे जो है सैमसंग के आपको यहाँ पे लोगो देखने को मिल रहा है। इसके साथ साथ जो है आपको 8 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ओके, और टॉप साइड में आपको दो स्पीकर आपको देखने को मिलेंगे। इसका जो हाईलाइटेड फीचर्स मैंने बताया था आपको वीडियो में पहले ही, इसमें जो है क्वाड स्पीकर सेटअप आते हैं, तो डॉल्बी एटमॉस के साथ, तो एंटरटेनमेंट की जो एक्सपीरियंस आपको बहुत ही अच्छा होने वाले हैं। एंड इस साइड में बिल्कुल खाली है, बिल्कुल लास्ट में यहाँ पे जो है सिम इजेक्टर टूल एंड जो सिम ट्रे है एंड जो मेमोरी कार्ड ट्रे है यहाँ पे दिया गया है। एंड नीचे की साइड में आप यहाँ पे देख सकते हो सबका प्यारा दुलारा Three point five headphone jack है। आजकल तो ये गायब ही कर रहे हैं सारे कंपनियां अपने डिवाइसेस से। आ, फिर यहाँ पे नीचे आपको दो माइक्रोफोन, दो जो है स्पीकर सेटअप आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको type C charging port and यहाँ पे जो है आपको माइक की ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस सेट में आपको volume up down rocker and power button and secondary जो है माइक यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया है। एंड ये मैंने ग्रे सेट में मंगवाया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है ये। तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। एंड इसमें जो प्रोसेसर दिया गया है ना फ्रेंड्स, इसमें जो प्रोसेसर दिया गया है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही ओपन किया Samsung Galaxy Tab A7 secured by knock powered by Android, ये आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो देखता हूँ बूटिंग टाइम इसका क्या है। एंड फर्स्ट टाइम मैं इसे चार्ज बैंक में लगवाऊंगा, चार्ज में लगा के आपको बताऊंगा। ये जो स्लो चार्जर दिया गया है इसमें जो है ना आपको लगभग लगभग ढाई से तीन घंटा लगेगा आपके Tab को पूरा चार्ज करने में। एंड इसमें जो बैटरी प्रोवाइड किया गया है इस Tab में सात हज़ार चालीस एम एच की बैटरी है। तो ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस रहने वाला है। मैं इसे फटाफट सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स फाइनली जो है हमने इस लैपटॉप को पूरा सेटअप कर लिया है। तो अगर मैं डिस्प्ले की ब्राइटनेस की बात करूँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा ब्राइटनेस है, मैं देख सकता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस कर रखा है, काफ़ी बढ़िया लुक है। एंड फ्रेंड्स जैसे ही जो है आप इसे हाथ में लोगे ना, आपको खा-, खाली जो है प्रीमियम लुक आएगा। And seven seven M M thickness है, बहुत ही पतला लैपटॉप है। एंड आप जो है ये चारों तरफ जो है इसे रोटेट कर सकते हो, आप किसी भी तरीके से इसे यूज करिए, चारों तरफ जो है रोटेट हो जाएगा। एंड जैसे मैंने इसे सेटअप किया ना, तो बहुत सारे जो है ऐप वगैरह अपडेट होना शुरू हो चुका है। इसके साथ साथ आप यहाँ पे देख सकते हो सारे यहाँ पे अपडेट चल रहा है। एंड इसमें जो है कोई सिक्योरिटी पैच अपडेट भी आ गया है। जैसे मैं इसे, जैसे मैंने इसे अपडेट पे लगाया, जैसे मैंने कनेक्टिविटी इसमें दिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्योरिटी पैच लेवल फर्स्ट अगस्त, अगस्त 2021 का जो है अपडेट यहाँ पे ऑलरेडी शुरू हो चुका है। तो इसे भी मैंने लगा लेता हूँ, बिल्कुल अप टू डेट कर देता हूँ। एंड इसका जो डिस-, डिस्प्ले फ्रेंड्स काफ़ी बड़े डिस्प्ले है। एंड इसका पूरे डिटेल्स जो है मैं आपको बता देता हूँ इस, आ, इस टैबलेट के। एंड इसका जो स्पीकर है, जो क्वाड स्पीकर सेटअप है, काफ़ी बढ़िया इसका हाईलाइटेड फीचर्स है। तो वो भी मैं जो है आपको, आ, इसमें साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा। सबसे पहले तो मैं जो है आपको इसका जो पूरे जो स्पेसिफिकेशन है ये सब जो है मैं आपको बता देता हूँ। तो आप अगर बिजनेस पर्पस के लिए ले रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है आपके पास ये Samsung Tab A7, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है।
एंड इसमें जो है आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662 मिल रहा है। तो इस प्राइस रेंज में अगर थोड़ा सा और हायर प्रोसेसर मिलता 730 या 730G तो वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन था। तो 662 भी बहुत ही बेकार आ, मैं नहीं बताना चाहूँगा, ये भी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, क्वालकॉम की तरफ से आते हैं ये भी। तो अभी जो है मैं इसका पूरा जो स्पेसिफिकेशन है इस Tab का मैं इसे ओपन करके आपको बताऊंगा, ताकि जो है आपके साथ कोई गलत इन्फॉर्मेशन शेयर ना हो। एंड इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा, आप अगर ऑनलाइन क्लासेस वगैरह इसमें अटेंड करते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, तो इसके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। एंड इसके जो है सामने की तरफ आपको जो है five megapixel and back side में जो है आपको बैक साइड में आपको जो है एट मेगापिक्सल का कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो मैं जो है आपको आ, इसका पूरा जो स्पेसिफिकेशन है आपको मैं आपको बता देता हूँ, ताकि आप अगर परचेस करना चाहते हो, आप अगर एक Tab ढूंढ रहे हैं तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो एंड आपको जो है पूरी जानकारी रहे इस Tab के बारे में। तो पूरे स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ। एंड इसमें जो है आपको दो वेरिएंट आपको देखने को मिलते हैं Samsung Galaxy Tab A7 में। एंड इसका जो डिस्प्ले है फ्रेंड्स, डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ इसमें, नहीं ये कोई दूसरा Tab मैंने ओपन कर लिया है, जस्ट ए मिनट है, थोड़ा सा हमें टाइम दीजिए। Tab A7, हाँ आप बिल्कुल सही आ गया है। तो मैं इसका पूरे स्पेसिफिकेशन आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। ये जो है 2020 में सितंबर में जो है लॉन्च किया गया था। एंड अगर मैं इसकी बॉडी की बात करूँ, इसमें जो है आपको बिल्कुल मेटल बॉडी मिलते हैं। एंड टी एफ टी डिस्प्ले आपको इसमें देखने को मिलेंगे। 10.4 इंचेस का आपको डिस्प्ले देखने को मिलेंगे। 79% screen to body aspect ratio आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ ओएस की अगर बात करूँ, एंड्रॉयड 10 आपको इसमें प्री इंस्टॉल्ड आपको देखने को मिलेंगे। एंड्रॉयड 11 आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिल जाएंगे वन you आई 3.1 के साथ। इसमें जो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662 मिल रहे हैं जो 11 नैनोमीटर के ऊपर बेस है। एंड इस ऑक्टा कोर प्रोसेसर है एक। एंड इसमें जो है आपको three G B, thirty two G B and three G B, four G B, thirty two G B, four G B and sixty four G B, three G B RAM variant आपको देखने को मिलता है। लेकिन इंडिया में आपको three G B, thirty two G B variant ही आपको देखने को मिल जाएंगे। फ्लिपकार्ट, अमेजॉन एंड सैमसंग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। आप अगर इस Tab को बाई करना चाहते हो, बेस्ट बाई लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया, आप वहाँ से जाके भी ले सकते हो।
इसके साथ साथ जो आप इसमें माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हो अप टू वन टीबी तक, तो ह्यूज मेमोरी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एंड uh, जैसे मैंने आपको कैमरे की बात किया था, 8 मेगापिक्सल आपको पीछे की तरफ जो one zero eight zero P thirty F P S में रिकॉर्ड करके देगा वीडियो। एंड सेकेंडरी कैमरा जो फ्रंट कैमरा है, जो ये वाले कैमरा है, इसमें आपको 5 मेगापिक्सल uh, देखने को मिल रहे हैं। ये भी जो है one zero eight zero P जो है आपको पिक्सल के वीडियो आपको देखने को देगा, थर्टी फ्रेम पर रेट्स में जो आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें आपको क्वाड स्पीकर देखने को मिल रहे हैं, डॉल्बी एटमॉस के साथ आता है, with three point five M M headphone jack भी आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। तो इसके साथ साथ अगर कनेक्टिविटी की बात करूं, आप अगर वाईफाई वेरिएंट लोगे तो उसमें आपको जो है वाईफाई की सॉरी आपको उसमें जो है LTE का कनेक्शन नहीं मिलेंगे। वैसे जो है ये LTE version है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो है इस अपडेट को डाउनलोड कर लिया है, तो इसे मैं बाद में इंस्टॉल कर लेता हूँ। ओके, तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शंस आपके पास रहेगा। तो मैं आपको एक बार सॉफ्टवेयर दिखा देता हूँ इसमें कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है। एंड इसमें जो है वन you आई टू पॉइंट फाइव अभी फ़िलहाल इंस्टॉल है। तो इसमें अभी फ़िलहाल जो है आपको एंड्रॉयड टेन के साथ ये डिवाइस आपको देखने को मिलेंगे। Software update about this tablet, software information, तो यहाँ पे आप देख सकते हो वन you I version three point one आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। And Android version Android eleven, oh my god, मैंने सोचा था इसमें एंड्रॉयड टेन प्री इंस्टॉल है, लेकिन नहीं, इसमें ऑलरेडी एंड्रॉयड इलेवन के ऊपर जो है ये रन कर रहा है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। मैंने सोचा था इसमें एंड्रॉयड टेन रन कर रहा है, लेकिन नहीं, ये एंड्रॉयड इलेवन के ऊपर ही बेस है। And security patch level first April two thousand twenty one, लेकिन अभी अगस्त का अपडेट मैंने अभी इंस्टॉल नहीं किया है, वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बैटरी इन्फॉर्मेशन की अगर बात करूँ, इसमें सात हज़ार चालीस एम एच की बैटरी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, अभी फिफ्टी परसेंट है। एंड आप जो है बिल्कुल आ, एक दो वेब सीरीज पूरा देख सकते हो, या इतने लंबी बैटरी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो अब मैं बात करता हूँ, इसमें जो है काफ़ी अच्छी बात है, हमें Android eleven out of box हमें देखने को मिला है, ये काफ़ी अच्छी बात है। एंड अब मैं स्पीकर टेस्ट आपको करके दिखा देता हूँ, इसका स्पीकर जो है कितना अच्छा स्पीकर है। तो मैं जो भी साउंड सुनाऊंगा कॉपीराइट फ्री साउंड सुनाऊंगा, नहीं तो जो है इस वीडियो में कॉपीराइट भी आ सकता है। डॉल्बी एटमॉस है तो ऑब्वियसली आपको जो है लाउडनेस अच्छा देखने को मिलेंगे एंड आपको जो है ना इसका साउंड एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा मिलने वाले हैं। तो मैं इसे ऑन करता हूँ, इस ऐड को स्किप कर देता हूँ पहले।
आप साउंड साउंड सुन सकते हो, इस साइड से सुनिए, इस साइड से।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
साउंड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है इस Tab में। एंड आपका जो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस होने वाला है बहुत ही बढ़िया होने वाले हैं। एंड इमेज क्वालिटी अगर बात करूँ, डिस्प्ले की क्वालिटी अगर बात करूँ, बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है। अगर मैं प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन की बात करूँ तो प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेंगे एंड बहुत ही बढ़िया आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है। इसमें जो है नॉक सिक्योरिटी मिल रहा है तो आपकी जो फाइल्स वगैरह है बहुत ही सिक्योर रहेगा, बहुत ही अच्छे अच्छे में रहेंगे। एंड इसमें जो है नेटफ्लिक्स एंड स्पॉटिफाई के साथ डीपली इंटीग्रेटेड किया गया है। तो आप अगर नेटफ्लिक्स या स्पॉटिफाई से कुछ भी आप कंटेंट देखेंगे या देखना चाहेंगे तो आप यहाँ पे सिंपली सर्च करेंगे तो आपको जो है बिल्कुल यहीं पे जो है आपको सर्च रिजल्ट में आ जाएगा। आपको जो है ऐप के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये भी काफ़ी अच्छी बात है। तो ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया Tab है एक बजट रेंज में। आप अगर लेना चाहते हैं आप बिल्कुल ले सकते हैं, आप इस Tab के साथ बिल्कुल जा सकते हैं। बेस्ट बाय लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। तो ओवरऑल इस Tab के बारे में और कुछ क्वेरीज है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आपकी कमेंट के आंसर ज़रूर देने वाला हूं। एंड कुछ भी क्वेरीज है वो मैं ज़रूर सॉल्व करके देने वाला हूं। एंड फ्रेंड्स, आशा करता हूं फ्रेंड्स इस Tab के रिगार्डिंग सारे क्वेरीज आपका सॉल्व हो गया है। एंड कुछ भी क्वेरीज रह गया तो आप हमें कमेंट करके बताइए, मैं आपके कमेंट के आंसर ज़रूर देने वाला हूँ। मिलता हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, कुछ भी क्वेरीज है ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, आपकी एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करते हैं एक नए वीडियो एक फ्रेश वीडियो बनाने के लिए। एंड फ्रेंड्स चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जैसे ही ऐसे लेटेस्ट कंटेंट लेके आऊँ आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। मिलता हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स जय हिंद, वंदे मातरम।